बिहार में कोरोना से हाहाकार मचा हुआ है और इस कोरोना वैश्विक महामारी से लोगों के रोजी रोजगार पे सीधा असर पड़ रहा है। कोरोना जिस तरह से बिहार में भी अपना पैर पसार रहा है, ऐसे में लोगों का रोजी रोजगार छिन गया है। और ऐसे में अभी हम हार्डी पार्क के इलाके में हैं, जहां पे सैकड़ों की तादाद में झुग्गी झोपड़ी में लोग रहते हैं और इन लोगों का सीधा कोरोना से जो रोजी रोजगार था वो छिन गया है। रोजी रोजगार के साधन उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं और कोरोना महामारी के कारण इनका घर परिवार चलाने में काफ़ी मुश्किल हो रहा है, काफ़ी समस्या हो रहा है। लोगों के पास अब काम नहीं रहा, दिन भर बैठ करके ऐसे ही अपने झुग्गी झोपड़ी में गुजर बसर करते हैं।
भैया हम लोग ये पुल के नीचे रहते हैं। ये कोरोना के महामारी में हम लोग को खाने पीने को नहीं मिल रहा है, ना काम नहीं मिल रहा है। बहुत हम लोग को परेशानी झेलनी पड़ रही है। हमारे बाल बच्चे हैं, एक आध रोटी लाएंगे तो अपने बाल बच्चे को देखेंगे कि अपना पेट देखेंगे। दिन भर यहीं पुल के पास रहते हैं, कोई काम खोजते हैं तो नहीं मिलता है काम।
अगर काम करने जाते हैं तो लोग क्या कहता है?
कि बोलते हैं कि कोई महामारी में अपने घर जाके बैठो, तो हम लोग गरीब आदमी, हम लोग के पास पैसा रहेगा तभी तो खाएंगे।
हाँ, हम लोग का रोजी रोजगार नहीं होता है। कहीं जाते हैं हम लोग रोजी रोजगार करने तो आदमी मार कर हम लोग को भगा देता है कि जाइए Corona है Corona है। तो हम लोग कहाँ जाए सर, पुल के नीचे हम लोग पड़े हैं, बाल बच्चे लेके खाने बिना पीने बिना तो तड़प रहे हैं हम लोग। कहाँ हम लोग जाएं?
माने कोरोना का असर देखने को मिल रहा है ना,
हाँ, खाली Corona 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 से तो हम लोग को कोई रोटी रोजी नहीं चल रहा है।
खैला बगैर मरते नहीं, कोनो काम धंधा करते नहीं तो वो बंद कर दे मोदी सरकार, तब कहाँ ले जी खाई हम लोग। कुछ काम दे के रोड पर पड़ल बानी बाल बच्चा लेकर,
माने रोजी रोजगार अब नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल रहा है सर।
मतलब क्या कर रहा है लोग, रोजी रोजगार करने जा रहे हैं तो
हटा देते हैं मार के, फैले करते हैं कि रोड से आप कगरे जाओ, छुआओ मत यहाँ, कोरोना तुम्हारी है,
कोरोना काल में
अच्छा,
हटो हटो। ऐसे आदमी मरेगा कि बचेगा?
तो घर परिवार कैसे चल रहा है?
घर परिवार मर रहे भूखे दिन भर, साँझ के जो पाएंगे तो खाएंगी, नहीं तो बस उपासा रहेंगी। वह
तो सरकार कुछ मदद नहीं कर रहा है?
कहाँ सरकार मदद करे, सरकार तो काट ही रहा है।
यहाँ पब्लिक भूखे मर रहे हैं पूरा। यहाँ कोई रोजगार वोजगार नहीं है, अब पूरा भूखे मर रहे हैं हम लोग।
हम लोग ऐसे ही बैठे हैं,
यहाँ पूरा पब्लिक लोग की खाने की कोई व्यवस्था नहीं है।
अभी काम करने जाते हो
काम।
काम हम करने जाते हैं, कोई मिलता नहीं है काम वाम करने के लिए।
क्या? माने काम कोरोना के चलते नहीं मिल रहा है
हाँ, कोरोना के चलते नहीं मिल रहा है काम,
और सरकार के तरफ से कुछ मदद मिल रहा है?
कुछ नहीं मिल रहा है।
तो कहाँ रहते हो तुम लोग?
बस यही सड़क पे रहते हैं, फेंके हमेशा ही रहते हैं फेंका।
हमेशा यहीं रहते हो? परेशानी हो रही है आपने को?
बहुत परेशानी है बेटा, खाने पीने का कुछ नहीं मिलता है, लकड़ी जलावन कुछ नहीं मिलता। क्या करा जाए, मजबूरी में हम लोग यहाँ पड़े हैं।
तो आप लोग कितने सालों से यहाँ पे रहती हैं?
कितने सालों से नहीं, 2-3 महीना से।
2-3 महीना से हैं। फिर यहाँ से आप लोग कहीं दूर चली जाती हैं?
हाँ, क्या करा जाए, परेशानी से तो यहाँ पर हम लोग हैं।
तो
सो कोई के शौक लगा है यहाँ रहने के बेटा, गरीब आमदी हम लोग।
तो अभी क्या दिक्कत हो रहा है आप लोग को?
सब चीज़ के दिक्कत है, खाने पीने सब चीज़ के, जलावन लकड़ी सब चीज़ के दिक्कत है, एक चीज़ के दिक्कत है।
तो आपने सुना कि जो लोगों की समस्या है वो आपके सामने है। कोरोना महामारी से देश और दुनिया तो जूझ ही रही है, लेकिन सबसे ज़्यादा परेशानी जो गरीब तबके के लोग हैं, जो झुग्गी झोपड़ी में पुलों के नीचे रहते हैं और अपनी गुजर बसर करते हैं, उन लोगों के सामने खाने की परेशानी हो रही है। रोजी रोजगार नहीं उपलब्ध हो रहा है, जिससे कि उनका खाना पीना, अपने बच्चों को आप भरण पोषण करने में काफ़ी दिक्कत हो रही है। ऐसे में सरकार के तरफ से भी अभी तक कोई रोजगार उपलब्ध नहीं हो पा रहा है और उनका घर परिवार, बच्चों को पढ़ाना लिखाना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। ऐसे में जो गरीब तबके के लोग हैं, ये सालों से इसी तरह प्लास्टिक के तंबू गिरा करके सड़क के किनारे रहते हैं और अपने गुजर बसर को करते हैं।
भूखे मर रहे हैं सर, भूखे मर रहे हैं
और ऐसे में क्या दिक्कत हो रहा है?
हम लोग, भूखे मर रहे हैं सर। हम लोग पास नहीं है, गरीब आदमी है, देखो लॉकडाउन में मर रहे हैं हम लोग। हाँ, काम नहीं मिल रहा है सर।
काम नहीं मिल रहा है।
लॉकडाउन में कहाँ काम मिलेगा? कल बोला कोरोना है, कोरोना कहाँ जाएंगे? भीखो मांगे तो बोला कोरोना है, कोई नहीं रहा है भीख भौरी, ठीक ना हम लोग का।
कोई नहीं दे रहा है। तो निश्चित तौर पे तस्वीरें यही है और हमने कई लोगों से बात की, लोगों का साफ तौर पे यही कहना है कि जहां काम करते थे वहां अब काम उनको नहीं मिल रहा है। लोग उनको वहां से बोल रहे हैं कि घर पे जाइए, घर पे ही बैठ रहे हो। लेकिन सवाल तो यही है कि जब घर पे बैठेंगे तो इनका घर का चूल्हा कैसे जलेगा। सरकार को भी इन लोगों पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है, जिससे कि वो अपने घर परिवार का भरण पोषण कर सकें। सहयोगी अशोक के साथ नीरज कुमार, ETV Bharat, Patna.